Hello everyone, this is Professor MH और आज के इस वीडियो में we will discuss Financial Accounting TYBCOM November 2019 में पूछा गया एक क्वेश्चन 20 मार्क के लिए Falguni Ltd। इस क्वेश्चन के अंदर क्या-क्या पूछा गया था, तो इस क्वेश्चन के अंदर हम लोग को पूछा गया था ऑल जर्नल एंट्री पूछी गई थी, कैपिटल रिडक्शन अकाउंट पूछा गया था और बैलेंस शीट। तो ये 20 मार्क के लिए आया था। वही आज हमें देखना है कि इसको हम लॉजिकली कैसे सॉल्व करें। तो इससे पहले जो वीडियो हम लोग ने डाली थी उसके अंदर हम लोग ने देखा था कि इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन का मतलब क्या होता है, ठीक है। फिर उसके बाद हम लोग ने देखा था कौन से टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। फिर हम लोग ने देखा था कि इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन का कैसा भी क्वेश्चन है उसको सॉल्व करने का एक लॉजिक बताया था। टेन टू ट्वेल्व मिनट्स का वीडियो है, तो वो मैंने दस से बारह वीडियो, दस से बारह मिनट के वीडियो में कवर कर दिया है। तो अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप पहले वो वीडियो देख के आ जाएंगे, तो फिर आपको इसका कोई भी टाइप का क्वेश्चन आएगा उसको आप इजीली सॉल्व कर पाएंगे। तो इस क्वेश्चन में क्या है इसको भी हम लोग सॉल्व करेंगे। यहाँ पे बैलेंस शीट बनाई गई है वो भी देखेंगे। इससे पहले भी एक बैलेंस शीट का क्वेश्चन किया था, उसको हम लोग ने एक अलग ढंग से किया था। आज के जिस क्वेश्चन में है उसमें बैलेंस शीट को हम लोग अलग ढंग से करेंगे। तो आपको जो मेथड इजी लगे आप उस मेथड से कर सकते हो। तो ट्राई करेंगे इसको जल्द से जल्द ख़त्म करने की, क्योंकि बैलेंस शीट में पता है आपको टाइम ज़्यादा लगता है, ठीक है। बैलेंस शीट का भी फॉर्मेट कैसे याद रखना है उसका भी वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ जाके आप पहले बैलेंस शीट कैसे बनती है वो देख लीजिए, उसके बाद इसको कैसे सॉल्व करना है वो आपको ईजी पड़ेगा। तो let's start with the question. Question दिया है the shareholder and board of directors sanction the scheme of reconstruction and the following adjustment should be consider. Preference dividend are in arrear for 4 year. 4 साल का प्रेफरेंस डिविडेंड अरियर है। बैलेंस शीट दिया गया है, फिर आगे दिया है preference shares are reduced to 50 each, preference shares और इक्विटी शेयर्स के बारे में दिया है, फिर प्रेफरेंस डिविडेंड के बारे में दिया है, फिर डिबेंचर होल्डर के बारे में दिया है, देन बिल्स पेबल के बारे में दिया है, then all intangible, then revaluation के बारे में दिया गया है, आफ्टर that secured loan के बारे में दिया है, और लास्ट वन में दिया है कि जनरल एंट्री पास करो, कैपिटल रिडक्शन बनाओ और बैलेंस शीट बनाओ। तो मैंने आपको पहले भी कहा था, स्टार्टिंग में रिपीट भी किया था कि हमें सबसे पहला इक्विटी शेयर्स का, प्रेफरेंस शेयर्स का और डिबेंचर का ये एडजस्टमेंट नहीं करना है। अगर आप कर भी देंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर if you are confident enough कि मुझे आता है तो मैं इसको कर पाऊंगा तो आप कर सकते हो, लेकिन मेरी एडवाइस है कि इन तीन से रिलेटेड जो भी एडजस्टमेंट रहेगा उसको हम नहीं करने का पहले। तो देखो पहला एडजस्टमेंट हम लोग नहीं करेंगे, सेकंड भी नहीं करेंगे, थर्ड भी नहीं करेंगे, हम लोग स्टार्ट करेंगे फोर्थ से, ठीक है। तो कैसे करना है, लेट्स स्टार्ट.
सबसे पहले हम लोग को फॉर्मेट ड्रॉ कर लेना है, तो फॉर्मेट हम लोग लिख लेंगे in the books of Falguni Ltd, journal entry लिख लेंगे, date particular, debit amount, credit amount लिख लेने का है। और साइमल्टेनियसली हम लोग क्या बनाएंगे, कैपिटल रिडक्शन अकाउंट बनाएंगे। ऊपर लिखेंगे डेबिट और क्रेडिट और यहाँ पे लिखेंगे पर्टिकुलर अमाउंट, पर्टिकुलर अमाउंट। आई बात समझ में? इतना करने के बाद हम लोग जर्नल एंट्री के लिए, अ, जर्नल एंट्री पास करते हैं। तो पहला क्या है, बिल्स पेबल। तो फिर से मैं रिपीट कर दूं, क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले आपको ये ध्यान में रखना है कि ये जो लाइबिलिटीज़ होती हैं वो क्रेडिट होती है हमेशा और एसेट जो होते हैं वो डेबिट होते हैं। ठीक है, पहला, पहली बात ये। दूसरी बात, आप कोई भी एडजस्टमेंट करो, कितना भी डिफिकल्ट एडजस्टमेंट करो, आपको दो चीज़ देखनी है। पहला, वो क्रेडिट आइटम है या डेबिट आइटम है, पहले ये डिसाइड कर लो और फिर डिसाइड कर लो वो अप हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है या डिक्रीज हो रहा है। बस ये दो चीज़ से आपकी जनरल एंट्री हो जाएगी। सबसे पहला ये आपको ध्यान में रखना है, लायबिलिटी क्रेडिट होता है, एसेट डेबिट होता है। उसके बाद आपको क्या ध्यान में रख, क्या करना है भाई, आइटम क्रेडिट का है कि डेबिट का है, और फिर उसमें अप हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है कि डाउन हो रहा है, इससे आपकी जनरल एंट्री हो जाएगी। तो देखो, let's start with first one. पहला क्या दिया, bills payable to be paid off, है ना। मैं यहाँ पे अपना जो इम्पोर्टेंट थ्योरी क्वेश्चन है इसका वीडियो मैंने डाल दिया है डिस्क्रिप्शन में, लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ जाके आप देख सकते हैं। इसके बेसिस पे हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला हम लोग देखेंगे बिल्स पेबल। बिल्स पेबल सबसे पहला ये क्रेडिट का आइटम है, है कि नहीं है? क्योंकि देखो ये, क्योंकि यहाँ पे मैंने लिखा था ये क्रेडिट होता है और ये डेबिट होता है। अब देखो पेड ऑफ, बिल्स पेबल है, कितना है, साठ हज़ार, पेड ऑफ है, पेड ऑफ करेंगे मतलब इसको पे कर देंगे, तो ये इंक्रीज होने वाला है कि डिक्रीज होने वाला है? तो जाहिर सी बात है जब पे करेंगे तो डिक्रीज होगा, तो क्रेडिट है, जब डिक्रीज करेंगे तो डेबिट होगा, ठीक है। एक बार यहाँ देख लो, मैंने ये बता दिया। फिर बोला any increase same effect, any decrease opposite effect. Opposite मतलब डेबिट को क्रेडिट करो, क्रेडिट को डेबिट, और सेम इफेक्ट रहेगा ना तो डेबिट को डेबिट, क्रेडिट को क्रेडिट। आ रही है बात समझ में? तो ये क्रेडिट था, पे कर रहे हैं तो डेबिट हो जाएगा। तो कैसे आएगी entry, bills payable account debit. तो देखो एंट्री कैसे आएगी, पहली entry bills payable account debit, कितना पे कर रहे हो, साठ हज़ार पे कर रहे हो, तो साठ हज़ार लिखने का, ठीक है। इतना लिखने के बाद आपको मैंने बताया था, यहाँ पे बता देता हूँ फिर से, एनी इंक्रीज और decrease up and down it adjusted through capital reduction account. तो to capital reduction, sorry capital reduction नहीं आएगा, ये पेमेंट हो रहा है ना, तो टू कैश बैंक, ठीक है। यहाँ पे देखो मैंने बताया था when ever money comes in और when ever money goes out, तो अपने पास से गोज आउट हो रहा है तो हम लोग टू कैश बैंक लिखेंगे। आ रही है बात समझ में? तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे टू कैश बैंक, अमाउंट आ जाएगा साठ हज़ार। नरेशन कभी-कभी क्वेश्चन में बोलता है, यहाँ पे कुछ नहीं बोला है तो आप लिख भी सकते हैं, नहीं भी लिख सकते, लेकिन ट्राई करो कि बे-, तीन वर्ड से ज़्यादा आपके नरेशन ना हो। तो बीइंग बिल्स पेड, बिल्स पेबल पेड। समझ में आई एंट्री? नेक्स्ट एंट्री देख लेते हैं। दूसरा क्या है, इसी का पार्ट है, देखो क्रेडिटर एग्री टू वेव। सबसे पहले डिसाइड करो, तो क्रेडिटर है, क्रेडिट है, बराबर है। अब डिसाइड करो अप है कि डाउन है, तो वेव का मतलब क्या था मैंने बताया था, इधर देखो write off, waive, write off, remission, forgo means हटा दो, मीन्स डाउन करना है, तो इसको क्रेडिट को डाउन करना है तो अपोजिट इफेक्ट, तो डेबिट हो जाएगा। आ रही है बात समझ में? पहले डिसाइड किया क्रेडिट है, फिर डिसाइड किया अप और डाउन है तो डेबिट कर दिया, तो क्या आ जाएगी एंट्री? तो सेम एंट्री आएगी, क्रेडिटर अकाउंट डेबिट, लेकिन कितना अमाउंट, सिर्फ ट्वेंटी थाउजेंड है, तो ट्वेंटी थाउजेंड लिखने का। और एनी अप और डाउन मैंने बताया था किधर से, कैपिटल रिडक्शन से। यहाँ कैश बैंक नहीं आएगा, कैश बैंक रहता तो पेड का अमाउंट आता, तो being, uh, to cash, to capital reduction twenty thousand being creditor waived. समझ में आया? यस और नो? इसकी पोस्टिंग यहाँ पे करते जाओ, पहले वाले की पोस्टिंग नहीं आएगी क्योंकि कैपिटल रिडक्शन अकाउंट नहीं है, दूसरे वाले की आ जाएगी। Capital reduction, to capital reduction है, इसका मतलब ये क्रेडिट है, तो क्रेडिट में जाने का बाय क्रेडिटर लिखने का, और कैपिटल रिडक्शन के सामने वाला अमाउंट कितना वो लिखने का, तो बीस हज़ार। साइमल्टेनियसली पास करने का आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा, ठीक है। तो पहली एंट्री हो गई, adjustment number four is done. फिर क्या बोला है, all intangible and fictitious assets are to be written off. तो intangible and fictitious asset check कर लो, तो इंटेंजिबल देखो ये रहा गुडविल, ये रहा पेटेंट, इन, और ये देखो ये, ये सब आइटम है। अब बोलेंगे सर ये कैसे पता चलेगा, इसलिए मैंने बोला एक दस मिनट का important theory to solve practical question, इसका मैंने वीडियो डाला है, या आप देख लीजिए। All intangible and fictitious asset written off whether given in the question और नॉट, क्वेश्चन में दिया जाए या नहीं दिया जाए आपको इसको राइट ऑफ करना है। तो देखो गुडविल पेटेंट आ गया, पी एन एल आ गया, प्रिलिमिनरी आ गया, यही तो सब दिया है। तो इसको क्या करना है, क्वेश्चन में दिया जाए या नहीं दिया जाए राइट ऑफ करना है। राइट ऑफ का मतलब भी देखो यहाँ पे दिया है। ये क्वेश्चन, ये अगर आपने समझ लिया ना तो कैसे भी टाइप का क्वेश्चन आएगा आप नाइन्टी नाइन परसेंट उसको सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले डिसाइड करो क्या है, तो ये देखो एसेट में है तो एसेट क्या होता है, डेबिट होता है। डिसाइड हो गया डेबिट है। अब डिसाइड करो आप है कि डाउन है, तो रिटर्न ऑफ है। रिटर्न ऑफ का मतलब क्या होता है, इधर पे लिखा है देखो, डाउन कर दो, तो डाउन करेंगे हम लोग तो डेबिट है, डाउन करेंगे तो अपोजिट इफेक्ट जाने का, तो क्रेडिट। और क्रेडिट को हम लोग कैसे लिखते हैं, टू से लिखते हैं। तो एंट्री कैसे बनेगी, थर्ड एंट्री, तो हम लोग लिखेंगे to goodwill, to patent, to P N L और टू प्रिलिमिनरी। क्यों ऐसा, क्योंकि ये डेबिट था, डेबिट को डाउन किया तो क्रेडिट हो गया, तो क्रेडिट को हम लोग टू से लिखते हैं। जो भी अमाउंट रहेगा इसका पच्चीस पंद्रह आठ और नौ नाइन्टी थाउजेंड। तो देखो यहाँ पे पच्चीस पंद्रह आठ लाख नौ हज़ार। और एनी अप और डाउन किसके थ्रू एडजस्ट होता है, कैपिटल रिडक्शन अकाउंट डेबिट, तो इसका टोटल आ जाएगा ये। और यहाँ पे आप लिख दोगे बीइंग रिटर्न ऑफ, तीन वर्ड्स में लिख देने का, दैट्स इट।
ओके, अब इसकी पोस्टिंग कैपिटल रिडक्शन में करेंगे तो कैपिटल रिडक्शन अकाउंट डेबिट हो रहा है, तो डेबिट में जाके ये सब अमाउंट लिख देने का, चारों अमाउंट आ जाएगा, तो चारों अमाउंट हम लोग लिख देंगे यहाँ पे। आ रही है बात समझ में? ठीक है, फिर ये दो एडजस्टमेंट हो गया, ये इजी है इसलिए करने का, ठीक है। अब इसके बाद क्या दिया है, following asset are to be revalued as follows. कोई कोई बोलता है कि एक साथ पास करने का, कोई कोई बोलता है सेपरेट भी पास कर सकते हैं। माय एडवाइस सेपरेट पास करने का, ठीक है। तो फर्नीचर है, फर्नीचर आपको पता है कहाँ पे दिया है, एसेट में दिया है, तो एसेट में है, डेबिट है, डिसाइड हो गया डेबिट है। अब देखो अप हो रहा है कि डाउन हो रहा है, तो क्या बोला है, asset to be valued as follows, मतलब उसको वैल्यूड करो इस अमाउंट पे। तो थर्टी थाउजेंड है, यहाँ पे कितना दिया है, थर्टी फाइव दिया है, तो थर्टी फाइव को थर्टी करना है, ठीक है। ये थोड़ा इंटरेस्टिंग है, थर्टी फाइव को थर्टी करना है, तो डेबिट है, अप हो रहा है कि डाउन हो रहा है, डाउन हो रहा है, तो डाउन हो रहा है तो हम लोग इसको क्या करेंगे, क्रेडिट करेंगे। तो कैसी हो जाएगी एंट्री, ध्यान से देखो, फोर्थ एंट्री हो जाएगी, एसेट था डेबिट, डेबिट को डाउन किया तो क्रेडिट, तो क्रेडिट हम लोग कैसे लिखते हैं पता है ना, टू फर्नीचर, और कितना क्रेडिट करना है, सिर्फ पाँच हज़ार। क्यों, थर्टी फाइव दिया है, उसको वैल्यू करना है थर्टी पे, तो डाउन कितना करना है, सिर्फ पाँच हज़ार का करना है ना, तो पाँच हज़ार। और एनी इंक्रीज और decrease adjusted through capital reduction account being furniture revalued. Same way में देखो ये भी है, स्टॉक है, स्टॉक भी कौन सा है, सब आइटम यहाँ पे जो दिए ना, स्टॉक है, फर्नीचर है, बिल्डिंग है, डेटर है, ये सब आपके एसेट है और एसेट डेबिट होता है, तो डेबिट है ये डिसाइड हो गया। अब देखो आप है कि डाउन है, तो स्टॉक कितना साठ हज़ार करने बोला और यहाँ पे कितना है अस्सी हज़ार, तो ये भी डाउन है, तो क्या आएगा, क्रेडिट हो जाएगा। तो देखो एंट्री क्या आ जाएगी, fifth entry to stock, amount कितना अस्सी था, साठ किया तो बीस हज़ार का आ जाएगा, तो बीस हज़ार और एनी इंक्रीज और decrease adjusted through capital reduction being stock revalued. Same way में आपको लैंड एंड बिल्डिंग करना है, सेम वे में आपको क्या करना है, डेटर का करना है। तो लैंड एंड बिल्डिंग देखो छः लाख किया है और इधर पे कितना है, साढ़े छः लाख है, तो डेबिट है, डेबिट को डाउन करना है तो क्रेडिट होगा। सेम वे में डेटर दिया है सत्तर हज़ार, तो डेटर किधर दिया है, यहाँ पे नब्बे है, तो नाइन्टी है, नाइन्टी को कितना करना है सेवेंटी, तो सेम वे में ये भी डेबिट था क्योंकि ये पार्ट पूरा डेबिट होता है, इसको अब डाउन करना है तो क्रेडिट हो जाएगा, तो मतलब ये दोनों क्रेडिट है। तो आप इसको कंबाइंड भी पास कर सकते हैं, तो टू क्रेडिट सन्ड्री डेटर और पहला टू लैंड एंड बिल्डिंग। कितना अमाउंट लैंड एंड बिल्डिंग में, तो छः लाख है, ऊपर था साढ़े छः, तो पचास हज़ार का रिडक्शन होगा फिफ्टी थाउजेंड। यहाँ पे था नब्बे डेटर का और यहाँ सत्तर करना पड़ा था, तो यहाँ पे आ जाएगा बीस हज़ार। और एनी अप और डाउन कौन से अकाउंट से होता है, कैपिटल रिडक्शन। यहाँ पे पचास आ जाएगा, यहाँ पे बीस आ जाएगा, ये देखो, ठीक है। और नरेशन वही लेंगे, being land and building revalued, being sundry debtor revalued. अब ये चारों का आपको देखो, चारों capital reduction account debit, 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 debit एक साथ भी पास करते हैं, सेपरेट भी पास कर सकते हैं। तो कैपिटल रिडक्शन अकाउंट डेबिट हो रहा है, चार अमाउंट डेबिट हुआ, चारों को लिखो, to furniture, to stock, to land and building, to sundry debtor. हो रहा है कि नहीं? डेबिट हुआ ना सन्ड्री कैपिटल रिडक्शन, तो डेबिट में जाके लिखने का, ठीक है। अमाउंट ये आ जाएगा चारों के, कैपिटल रिडक्शन के सामने वाला, तो यहाँ पे पाँच हज़ार था, यहाँ पे बीस हज़ार था, यहाँ पे पचास, यहाँ पे बीस, तो देखो बराबर है, यस और नो, ये आपका हो गया, ठीक है। तो ये एडजस्टमेंट भी इजी था, तो तीन एडजस्टमेंट हो गए। अब पांचवा एडज-, सातवां एडजस्टमेंट देखो, द कंपनी ऑब्टेन, आप कोई भी करो सब इंटरेस्टिंग ही है, लेकिन ये सब करेंगे तो आपको है ना पाँच छः मार्क्स पहले ही मिल जाएंगे, क्योंकि इनमें बड़ा कॉम्प्लिकेशन है, एक सेवेंथ में है और इनमें बहुत कॉम्प्लिकेशन रहता है। आई बात समझ में, यस और नो? तो करते हैं पहला, the company obtain a secured loan of, loan ले रही है, कौन ले रही है? कंपनी ले रही है, at the rate of twelve percent interest by mortgaging land and building को गिरवी रख के फॉर रीपेमेंट ऑफ, तो पहले ले लो फिर उसके बाद रीपेमेंट कर देना, ठीक है। तो पहले लेंगे, कौन ले रहा है? कंपनी ले रही है, है ना, कंपनी ले रही है कि नहीं ले रही है, तो पैसा आएगा, है ना, लोन ले रहे हो तो पैसा आएगा। तो पैसा जब आता है तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में मैंने बताया था, whenever money comes in cash bank account debit, whenever money goes out to cash bank, ठीक है। तो इसकी एंट्री क्या बनेगी, आठवां number cash bank account debit हो जाएगा। कितने का लोन ले रहे हो, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। हो गया एक पार्ट। जनरल एंट्री में दो पार्ट होते हैं, एक डेबिट होते हैं, एक क्रेडिट होते हैं। एक डेबिट पता चल गया, क्रेडिट ऑटोमेटिकली पता चल जाएगा। डेढ़ लाख क्यों लिया भाई, लोन लिया तो ट्वेल्व परसेंट लोन, ठीक है। अमाउंट कितना आएगा, डेढ़ लाख, बीइंग लोन टेकन या बीइंग लोन ऑब्टेन। इसका पोस्टिंग जाएगा कि कैपिटल रिडक्शन में? नहीं जाएगा। क्यों? कैपिटल रिडक्शन का नाम ही नहीं है इसके अंदर। आ रही है बात समझ में, यस और नो? नेक्स्ट आप पास करेंगे, अब लोन ले लिया, अब क्या किया, मॉर्गेज करके लैंड एंड बिल्डिंग, तो मॉर्गेज किया वो गया, उसका एंट्री नहीं आएगा, लोन ले लिया ना ख़त्म। क्यों लिया, रीपेमेंट ऑफ बैंक ओवरड्राफ्ट। अब देखो बैंक ओवरड्राफ्ट है, क्या है ये, क्रेडिट है, है ना, बैंक ओवरड्राफ्ट लाइबिलिटी में मतलब क्रेडिट है। अब देखो पे कर रहे हो तो पे कर रहे हो तो अप होएगा कि डाउन होएगा, डाउन होएगा तो डेबिट करने का, बराबर है। तो कैसी एंट्री आ जाएगी, तो क्या बैंक ओवरड्राफ्ट अकाउंट डेबिट, समझ में आया, क्रेडिट में था, पे कर रहे तो डाउन तो डेबिट, तो डेबिट में लिख दिया। कितना पे कर रहे हो, कुछ दिया नहीं है तो जो अमाउंट दिया रहेगा वो लेने का, पचास हज़ार, तो पचास हज़ार पे जाने का टू। और पै-, पैसा पे कर रहे हो ना, जब आया था तो कैश बैंक अकाउंट डेबिट किया था, इधर बताया था देखो, whenever money comes in debit goes out तो टू कैश बैंक। तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे, टू कैश बैंक लिखोगे, पचास हज़ार बीइंग बैंक ओवरड्राफ्ट पेड। फिर और क्या पे किया, रिकंस्ट्रक्शन एक्सपेंस है। अब देखो बच्चा, ये एक्सपेंस है, ये यहीं यहाँ कहीं नहीं दिया है, कहीं पे भी नहीं दिया है, लेकिन एक्सपेंस है। आपने अपना इलेवेंथ में पढ़ा होगा personal account, real account, nominal account. Expense है, है debit all expenses and losses, credit all income and gains, है ना, नॉमिनल अकाउंट, तो ये डेबिट है, है कि नहीं? ये एक्सपेंस है, ये डेबिट है। आई बात समझ में? अब डेबिट को पे कर रहे हो तो अप होएगा कि डाउन होएगा? तो डाउन होएगा। आ रही बात समझ में? तो इसको क्रेडिट कर देंगे। लेकिन आप क्या कर रहे हो, पे कर रहे हो ना, और ये चीज़ बैलेंस शीट में नहीं है, तो इतना नहीं सोचने का। आप सिर्फ ये देखो, इसको रीपेमेंट कर रहे हो आप, रीपेमेंट कर रहे हो मतलब पैसा पे कर रहे हो, पैसा पे कर रहे हो मतलब पैसा आएगा जाएगा जाएगा, तो वो चीज़ ध्यान में देख, देने का। जो ये मैंने बताया ना, ये छः सात पॉइंट इसी के बेसिस पे पूरी जनरल एंट्री पास करने का। तो रिकंस्ट्रक्शन एक्सपेंसेस पे किया और वो बैलेंस शीट में भी नहीं है, तो समझ में नहीं आ रहा है डेबिट करूँ क्रेडिट करूँ, कंफ्यूजन हो रहा है। तो क्या करने का, रीपेमेंट कर रहे हो ना, तो पैसा आ रहा है कि जा रहा है, तो जा रहा है, तो क्या करने का, नीचे जाने का और टू कैश बैंक लिख देने का, और कितना जा रहा है, बीस हज़ार, ख़त्म। अब टू लिखा तो डेबिट में कुछ लिखना पड़ेगा, तो आप बोलेंगे सर रिकंस्ट्रक्शन एक्सपेंस लिख दो, यस लिख दो, लेकिन ये आइटम बैलेंस शीट में नहीं है, और जो आइटम बैलेंस शीट में नहीं होता, प्रीवियसली भी मैंने एक्सप्लेन किया था, उसको नहीं लिखने का। तो उसकी जगह पे क्या लिखेंगे, कैपिटल रिडक्शन अकाउंट, आइए बीइंग रिकंस्ट्रक्शन एक्सपेंसेस पेड, और इसी की पोस्टिंग करेंगे। कैपिटल रिडक्शन अकाउंट डेबिट हो रहा है तो डेबिट में जाओ, टू कैश बैंक अमाउंट आ जाएगा ट्वेंटी थाउजेंड रिकंस्ट्रक्शन एक्सपेंसेस। आ रही है बात समझ में, यस और नो? तो इस हिसाब से आप जनरल एंट्री पास करेंगे। फिर तीसरा ये हो गया, तो चार पाँच छः सात, अब पहले तीन एडजस्टमेंट है, दिस इज वेरी कॉम्प्लिकेटेड, तो ये हम लोग को देखना पड़ेगा ध्यान से। तो ये तीन करते हैं पहला, अब यहाँ से स्टार्ट करो क्योंकि ये अमाउंट से आपको सात आठ मार्क मिल जाएगा। अब देखो preference shares are to be reduce to fifty each. अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे, इसको कैसे सॉल्व करेंगे? तो प्रेफरेंस शेयर से पहला डिसाइड करो क्रेडिट है, है ना, यहाँ पे दिया है तो क्रेडिट ही होगा ना। अब इसको रिड्यूस करना है, रिड्यूस मतलब डाउन करना है, तो क्या होएगा, डेबिट। ठीक है, पहला डिसाइड करो क्रेडिट है डेबिट है, फिर डिसाइड करो अप हो रहा है कि डाउन हो रहा है। तो डाउन हो रहा है तो डेबिट करेंगे। तो ग्यारहवीं जो एंट्री आएगी आपकी वो आएगी preference share capital account debit at the rate of hundred और पूरा चार लाख लिखने का है ना, चार लाख। अब बहुत जन को कंफ्यूजन होता है सर चार लाख क्यों लिखा, तो देखो कुछ समझो मत, ये क्या बोला है रिड्यूस टू फिफ्टी ईच, मतलब ये सौ रुपया है, इसको पचास रुपया करना है, मतलब ये सौ वाले को पूरा हटाना पड़ेगा जब जाके यहाँ पे पचास वाला लिखेंगे ना, तो इसलिए पूरा सौ रुपये वाले को हटा दिया। हट गया, क्यों हट गया, क्योंकि ये क्रेडिट था, डाउन करेंगे तो डेबिट होगा, तो डेबिट में लिख दिया। अब उसकी जगह पे क्या लेके आ रहे हो, पचास रुपये का एक रिड्यूस टू, है ना, तो पचास रुपये वाला लेके आ रहे हो, तो पचास रुपये वाला अब आपको यहाँ लिखना पड़ेगा ये पार्ट में, इसको हटा के, तो ये लायबिलिटी है, क्रेडिट है, जब यहाँ लिखेंगे तो ये इंक्रीज हो जाएगा ना, क्रेडिट साइड इंक्रीज हो जाएगा, तो क्रेडिट करेंगे, तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे to ten percent preference share capital पचास रुपया और अमाउंट आ जाएगा दो लाख। अब आ रही है बात समझ में, है ना। फिर यहाँ पे चार लाख है, ये दो लाख है, दोनों में डिफरेंस आएगा, तो दो लाख का फिर डिफरेंस आ रहा है। एनी अप और डाउन किसके थ्रू एडजस्ट करते हैं, कैपिटल रिडक्शन। हो गई entry, being preference shares reduced. आ रही बात समझ में। कहीं कहीं पे आपने देखा होगा कि सर ये तीन पार्ट में जो जनरल एंट्री डिवाइड है वो दो ही पार्ट में होता है। यस, उसके बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे, उसका भी एडजस्टमेंट अच्छे से करेंगे और साइमल्टेनियसली एक्सप्लेन करेंगे कि क्या मतलब होता है और क्यों ऐसा किया था। ठीक है, इसी तरीके से हम लोग इक्विटी शेयर्स का भी करेंगे। Equity share reduce to two each, यहाँ पे आपको और, अ, क्लैरिटी आ जाएगी, ध्यान से सुनना। अब क्या करना है, टू करना है, तो ये भी देखो टेन है, है ना, टू और बाय करके वर्ड आता है, ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन आपको इतनी घबराने की ज़रूरत नहीं है। हम लोग को ये पता है कि भाई ये दस है, उसको दो करना है, बराबर है कि नहीं। तो ये क्या है, लायबिलिटी, लायबिलिटी क्रेडिट है, इसको डाउन करेंगे तो डेबिट हो जाएगा, तो डेबिट में जाके पहले लिख दो equity share capital account debit at the rate of ten, amount आ जाएगा टेन लाख। क्यों पूरा हटाया, क्योंकि ये दस रुपये का है, उसकी जगह पे दो रुपये का लेके आना है, तो इसको पूरा हटाना पड़ेगा, तब दो रुपये आएगा। अब दो रुपया लिखना पड़ेगा, अब दो रुपया कहाँ लिखना, क्रेडिट में लिखना पड़ेगा, तो क्रेडिट साइड बढ़ जाएगी, तो क्रेडिट कर देने का, तो नीचे जाके क्रेडिट कर दो equity share capital at the rate of two, amount आ जाएगा टू लाख। क्यों, अगर दस रुपया दस लाख है तो दो रुपया कितना होगा, दो लाख। सेम वे में अगर सौ रुपया चार लाख है तो पचास कितना आएगा, तो आधा लेने का ना, क्रॉस मल्टीप्लाई करने का अगर आपको आता है तो। अभी भी देखो ये टैली नहीं हो रहा क्योंकि हर पार्ट टैली होता है, तो ये दो दस है और ये दो है, तो कितना आ जाएगा यहाँ पे आठ लाख आ जाएगा। एनी और अप और डाउन कहाँ से एडजस्ट करते हैं, capital reduction being equity share reduced. समझ में आया, यस और नो? तो इस तरीके से करना है, तो ये भी हो गया। अब देखो next adjustment, preference dividend in arrear seventy five percent to be waived and remaining to be paid in cash. तो यहाँ पे आया था देखो फोर इयर्स का, है ना, तो ये वाला पहले से कैलकुलेट करके रखना है, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ क्या है। प्रेफरेंस डिविडेंड कहीं पे भी बैलेंस शीट में नहीं है, अगर बैलेंस शीट में जो चीज़ नहीं रहती है तो उसको हम लोग को एडजस्ट करना पड़ता है। तो प्रेफरेंस डिविडेंड किससे रिलेटेड होता है, प्रेफरेंस शेयर से। तो चार लाख का टेन परसेंट निकालने का, तो कुछ इस तरीके से निकलेगा, ध्यान से देखो। तो चार लाख प्रेफरेंस डिविडेंड, चार लाख का टेन परसेंट कितना आएगा, forty thousand for one year. और कितने साल का बाकी है, चार साल का, तो चार साल का बाकी है तो forty thousand into four, one lakh sixty thousand. अब वन लाख सिक्सटी थाउजेंड में से आपने वेव कितना कर दिया, एक लाख बीस हज़ार वेव कर दिया। वेव मतलब यहाँ बताया था देखो, वेव का मतलब होता है हटा दो, मीन्स डाउन कर दो, तो हटा दिया, बचा कितना, बैलेंस फोर्टी थाउजेंड। तो यही तो बोला है remaining to be paid in cash. तो रिमेनिंग कैसा आया, तो सेवेंटी फाइव परसेंट हटाया तो एक लाख साठ हज़ार में से एक बीस गया तो कितना बचा, चालीस ही गया ना, चालीस ही बचा, चालीस हज़ार पे कर देंगे। अब बोलेंगे सर एक लाख साठ हज़ार की एंट्री आएगी क्या, नहीं, क्यों, ये पूरा का पूरा जो दिया है ना एक लाख साठ हज़ार, ये बैलेंस शीट में कहीं पे भी नहीं है, और जो चीज़ बैलेंस शीट में नहीं है और बाहर से बाहर एडजस्ट होती है उसको एंट्री हम लोग नहीं पास करते। एडजस्टमेंट का मतलब है जो चीज़ बाहर से ही हट गई, वेव हो गई, कितनी, एक लाख बीस हज़ार हट गई ना, तो वो चीज़ आई भी नहीं और बाहर से बाहर ही निकल गई, तो एंट्री क्यों पास करने का। हाँ, फोर्टी थाउजेंड जो पे कर रहे हैं तो वो हमारे कैश बैंक पे इफेक्ट डालेगा, इसलिए फोर्टी थाउजेंड की एंट्री आएगी, ठीक है। तो वन लाख सिक्सटी थाउजेंड जो था वो टोटल था, पे करना था, और वो चीज़ बैलेंस शीट में नहीं थी, बराबर है। अगर वन सिक्सटी पे करते तो पूरा वन सिक्सटी का इफेक्ट आता, लेकिन सेवेंटी फाइव परसेंट क्या बोला इन लोगों ने, वेव कर दिया, मतलब हटा दिया, तो बाहर था, बाहर से ही हटा दिया, तो अंदर आई नहीं चीज़ वो। लेकिन फोर्टी थाउजेंड को जब आप पे करोगे तो कैश बैंक पे इफेक्ट आएगा, तो इसलिए फोर्टी थाउजेंड की एंट्री आएगी। तो पे कर रहे हो, मनी कम्स इन और गोज आउट, तो गोज आउट होएगा, तो गोज आउट में टू कैश बैंक लिखते हैं, बराबर है। तो देखो कैसे लिखेंगे, तो नेक्स्ट आपकी एंट्री आ जाएगी thirteen number to cash bank, amount आ जाएगा फोर्टी थाउजेंड, और ये अमाउंट किसके थ्रू एडजस्ट होगा, कैपिटल रिडक्शन। क्यों, क्योंकि जो चीज़ बैलेंस शीट में नहीं होती और उसको आप एडजस्ट करते हो तो कैपिटल रिडक्शन का नाम लिखते हो, याद रखना, जैसे यहाँ पे लिखा था, आई बात समझ में, ये भी बैलेंस शीट में नहीं थी, आ रही है बात समझ में। तो ये पे करेंगे तो capital reduction account to cash bank, और इसकी पोस्टिंग जाएंगी डेबिट साइड में, कैपिटल रिडक्शन के डेबिट साइड में जाओ और लिख दो प्रेफरेंस डिविडेंड चालीस हज़ार। समझ में आया, यस और नो। तो ये वाली भी एंट्री हो गई आपकी, तो ये दो एंट्री हो गई, राइट। अब लास्ट वाली जो कॉम्प्लिकेटेड है वो देख लेते हैं। Debenture holder to take over plant and machinery, debenture holder plant and machinery लेके जा रहा है कितने में, छः लाख पचास हज़ार में, इन पार्ट सेटिस्फेक्शन, मतलब उसका पहले अमाउंट देखो कितना है, डिबेंचर है, और ये क्या है, क्रेडिट है, ये डिसाइड कर। साढ़े सात लाख को एडजस्ट करना था तो साढ़े छः लाख का वो प्लांट लेके जा रहा है, ठीक है, जब भी तो पार्ट सेटिस्फेक्शन बोला ना, पूरा थोड़ी एडजस्ट हो रहा है। एंड द बैलेंस, हाँ अब, अब पूरा एडजस्ट हो जाएगा क्योंकि बैलेंस बोल दिया, बैलेंस बोल दिया मतलब पूरा एडजस्ट हो रहा है। And balance amount due to them converted into thirteen percent debenture, इसका मतलब पूरे डिबेंचर को लोग सेटल कर रहे हैं। तो ये क्रेडिट है, क्रेडिट डिबेंचर है, इसको यहाँ से हटा रहे हैं ना, ये सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड में प्लांट चला गया तो उसका हट गया उतना अमाउंट, फिर बैलेंस को थर्टीन परसेंट में कन्वर्ट कर दिया तो वो भी हट गया, मतलब ये बारह परसेंट पूरा हटेगा। क्रेडिट है मतलब ये डाउन हो रहा है, तो इसको क्या करेंगे, डेबिट करेंगे। तो देखो एंट्री कैसे आएगी, Twelve percent debenture account debit साढ़े सात लाख। आ रही बात समझ में? क्यों डेबिट किया? अरे भाई लाइबिलिटी था, क्रेडिट था, उसको एडजस्ट किया मतलब उसको डाउन किया तो डेबिट कर दिया। अब डेबिट करने के बाद उसको क्या क्या मिला? तो पहली चीज़ उसको मिली प्लांट एंड मशीनरी, ठीक है। तो टू प्लांट एंड मशीनरी कितना? छः लाख। अरे अब बोलेंगे सर यहाँ तो साढ़े छः लाख दिया है। यस साढ़े छः लाख दिया है, बराबर है, लेकिन प्लांट एंड मशीनरी कितना दिया है वो देखो। तो प्लांट एंड मशीनरी दिया है छः लाख का, तो हम लोग बैलेंस शीट की वैल्यू लेंगे, ये वाली नहीं, वो कितने पे भी एडजस्ट करें हम तो छः लाख लेंगे, तो यहाँ पे आप छः लाख लिखने का। फिर बोला लेकिन एडजस्टमेंट कितने का होगा? एडजस्टमेंट साढ़े छः का ही होगा। इसका मतलब ये होता है कि सामने वाले ने बोला कि भाई मुझे जो आप साढ़े छः लाख दे देना है ना, तो साढ़े छः लाख मैं एडजस्ट कर दूंगा, मुझे ये छः लाख की चीज़ दे दो, तो पचास हज़ार का मैं आपको वेव ऑफ कर दूंगा। आ रही बात समझ में? तो इसका मतलब ये है कि वो प्लांट एंड मशीनरी है छः लाख की, लेकिन वो लेके जा रहा है ना, तो बोल रहा है कि मैं अपना अमाउंट जो एडजस्ट करना है वो साढ़े छः का करूँगा। तो बोला ठीक है वेरी गुड, तो हम लोग यहाँ छः लाख लिखेंगे, साढ़े छः नहीं लिखेंगे। तो अब बचा कितना? तो आप डेढ़ लाख नहीं बचा अभी, अभी एक लाख ही बचा, क्योंकि एडजस्टमेंट कितना हो गया, साढ़े सात में से साढ़े छः गया तो कितना बचा, एक लाख बचा कि नहीं बचा? तो एक लाख का क्या करना पड़ेगा, थर्टीन परसेंट डिबेंचर देना पड़ेगा। तो थर्टीन परसेंट डिबेंचर यहाँ लिखना पड़ेगा। तो ये क्रेडिट था ना, तो क्रेडिट में लिखेंगे तो अप हो जाएगा, तो क्रेडिट लिखने का, तो देखो यहाँ पे आएगा थर्टीन परसेंट डिबेंचर, क्रेडिट में लिखेंगे वन लाख। तो टैली नहीं हो रहा है, देखो साढ़े सात लाख और ये छः और एक सात लाख, तो पचास हज़ार का डिफरेंस आ रहा है। कोई भी अप और डाउन होता है कहाँ से जाता है, कैपिटल रिडक्शन से। जैसे ही कैपिटल रिडक्शन का नाम आएगा आपको यहाँ पे पोस्टिंग करनी है। तो कैपिटल रिडक्शन के क्रेडिट साइड में जाने का ट्वेल्व परसेंट डिबेंचर अमाउंट आ जाएगा पचास हज़ार। अच्छा मैंने दो एंट्री नहीं पास करी, ये वाली एक प्रेफरेंस शेयर्स की और एक इक्विटी शेयर्स की, दोनों क्रेडिट हो रहा है तो दोनों क्रेडिट में जाएंगे, by preference shares by equity share. Amount कितना लिखेंगे, तो याद रखने का जो कैपिटल रिडक्शन के सामने वाला रहता है ना वही अमाउंट लिखने का। तो कैपिटल रिडक्शन के सामने वाला एक प्रेफरेंस शेयर्स का दो लाख और इक्विटी का आठ लाख, तो यहाँ पे हम लोग लिख लेंगे दो लाख और आठ लाख। आ रही बात समझ में, पूरी एंट्री हो गई। तो ये आधा क्वेश्चन हुआ अपना, बीस से पच्चीस मिनट लग गया, बैलेंस शीट भी लगेंगी, लेकिन आपको याद रखना एग्जाम में सिर्फ थर्टी मिनट मिलेगा, ठीक है। तो इसको कैसे करना है ये एक्सप्लेनेशन में टाइम जाता है, लेकिन आप लोग सॉल्व करेंगे लॉजिकली तो हो जाएगा। तो अब क्या करना है, इसको टोटल करना है, क्योंकि यहाँ से भी जनरल एंट्री निकलती है। अगर यहाँ डिफरेंस आया तो कैपिटल रिजर्व, यहाँ डिफरेंस आया तो गुडविल। तो सबसे पहले इसको देखो टोटल करके देखें, आप कैलकुलेटर पे टोटल करके देखो, ये एक्सेल है तो यहाँ पे टोटल हो जाता है, देखो ten lakh eighty five thousand आया, हम्म, इसका टोटल टेन लाख सेवेंटी, मतलब ये वाली साइड बड़ा है, ये वाली साइड बड़ा है, तो ये वाला साइड लिखेंगे, यहाँ पे हम लोग माइनस करेंगे तो अमाउंट कुछ आएगा पंद्रह हज़ार। अगर यहाँ डिफरेंस आता है तो लिखने का क्या गुडविल, और यहाँ डिफरेंस आता है तो क्या लिखने का बाय कैपिटल रिजर्व। अब इसकी भी एंट्री जाएगी, ये लास्ट वन की एंट्री, क्योंकि ये एंट्री की पोस्टिंग है ना पूरा।
तो ये गुडविल यहाँ पे लिखा है, तो इसकी एंट्री कैसे जाएगी, goodwill account debit to capital reduction. और यहाँ रहती, यहाँ हम लोग टू लिखते हैं, तो यहाँ रहती तो capital reduction to capital reserve. तो लास्ट एंट्री जो बनेगी आपकी वो कुछ इस तरीके से बनेगी, goodwill account debit to capital reduction account. समझ में आई बात, यस और नो? तो इस तरीके से आपका हाफ पार्ट हो गया। अब हाफ पार्ट जो बचा है उसको हम लोग एकदम फटाफट करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि जब तक आप इतना करोगे ना तो आप बोर होने लगोगे। तो क्या करने का, अब बनानी है बैलेंस शीट, बराबर है। पूरे क्वेश्चंस हो गए, पूरी जनरल एंट्री हो गई। अब बैलेंस शीट देखो कैसे बनाना है। सबसे पहला बैलेंस शीट का पूरा फॉर्मेट ड्रॉ कर लेना है, बैलेंस शीट का पूरा फॉर्मेट ड्रॉ कर लेना है। तो देखो यहाँ पे हम लोग ने फॉर्मेट ड्रॉ कर लिया, ये आपका पूरा फॉर्मेट हो गया, ठीक है। यहाँ पे आपको पता है नोट नंबर और रुपीज़ रुपीज़ लिखना है। ये बैलेंस शीट हो गया, ये फॉर्मेट ऑफ बैलेंस शीट, और इसके आगे लिखते हैं एज रिड्यूस्ड, क्योंकि आप आफ्टर रिकंस्ट्रक्शन बना रहे हो। भूल भी गए तो कोई प्रॉब्लम नहीं, बैलेंस शीट का टोटल देखेंगे वो। तो ये है बैलेंस शीट का पूरा फॉर्मेट। अब बोलेंगे सर इसको कैसे याद रखना है, तो मैंने पहले ही बताया आपको, मैंने इसका एक दस मिनट का वीडियो बनाया है, वो देख लीजिए, पूरी बैलेंस शीट आपके दिमाग में फिट हो जाएगी। तो सिर्फ कॉपी पेस्ट करना है। अब इसको करना कैसे है सर बैलेंस शीट को, तो एकदम सिंपल है, याद रखो ये वाला old balance sheet amount and journal entry amount. तो ओल्ड बैलेंस शीट मतलब अपनी ये वाली, तो इसके अंदर जितने भी आइटम है ना, जितने भी, एक भी नहीं छोड़ने का, सबको वन बाय वन करके लिखने का। तो देखो कैसा, ये कौन सा है, equity share, preference, debenture, overdraft, creditor, bills payable. तो देखो मैंने लिखा है पहला इक्विटी शेयर्स, फिर लिखा प्रेफरेंस शेयर्स, बराबर है, इनके अमाउंट के साथ लिखने का वन लाख फोर लाख, बराबर है, ये टेन लाख और फोर लाख। ये कौन सा साइड होता है, क्रेडिट। ये भूल मत जाना, ये भूल गए तो मतलब ख़त्म है। तो ये क्रेडिट है, ये डेबिट है, तो ये क्रेडिट है। फिर प्रेफरेंस शेयर्स के बाद हम लोग का क्या अमाउंट दिया था, डिबेंचर का, फिर क्या अमाउंट दिया था, ओवरड्राफ्ट का, फिर क्या अमाउंट दिया था, क्रेडिटर्स का, है ना, और लास्ट वन बिल्स पेएबल। हो गया। ये ऐसा लिख लेने का, एकदम शॉर्ट में लिखने का, क्योंकि इसके ऊपर मार्क्स नहीं, आपके बैलेंस शीट पे मार्क्स है। सेम वे में क्या करना है आपको, एसेट लिखने है, तो एसेट में land and building, plant and machinery सब लिखना है। तो देखो यहाँ पे आ जाएगा, एक एक करके लिखना है। अब ये क्रेडिट था, देखो ये सब क्रेडिट था, लायबिलिटी, इसलिए देखो क्रेडिट लिखा है, अमाउंट के सामने क्रेडिट लिख लेने का, बराबर है। अब जो स्टार्ट होगा वो डेबिट स्टार्ट होगा, तो यहाँ पे लिख लिया लैंड एंड बिल्डिंग, अमाउंट लिख के डेबिट, फिर प्लांट एंड मशीनरी, फिर क्या है फर्नीचर गुडविल, मतलब सब लिख लेने का। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ फर्नीचर, गुडविल, पेटेंट, स्टॉक, सब डेबिट है। हाँ ये ये देखो sundry debtor, bills receivable, profit and loss, सब एक एक करके लिखना है। प्रिलिमिनरी, फिर उसके बाद फिर नहीं, हाँ लास्ट आपका प्रिलिमिनरी था, तो यहाँ तक ही, बाकी दो तीन आइटम आएंगे वो देखेंगे, ठीक है। इनकी हेडिंग डाल देने का, अमाउंट ये सब क्रेडिट का है, ये सब डेबिट का है, लिख दिया। अब क्या करना है, मैंने फॉर्मेट क्या बताया आपको, ओल्ड बैलेंस शीट का अमाउंट, तो ओल्ड बैलेंस शीट के अमाउंट तो आपने लिख लिया ना, तो बैलेंस शीट खत्म हो गई। अब सिर्फ जर्नल एंट्री, जर्नल एंट्री में कोई भी अमाउंट नहीं छोड़ने का। अब जर्नल एंट्री में क्या है, ध्यान से देखो, एक एक करके यहाँ से आएंगे और टिक मार्क करते जाएंगे। पहला, पहली एंट्री हम लोग कर रहे हैं बिल्स पेबल, तो ये डेबिट हो रहा है, और कैश बैंक, तो कैश बैंक अपने पास नहीं था तो कैश बैंक बना, बना लेने का, ठीक है। तो बनाएंगे हम लोग कैसे, तो बिल्स पेबल डेबिट हो रहा है, है ना, हो रहा है कि नहीं हो रहा, साठ हज़ार, तो बिल्स पेबल में जाने का डेबिट हो रहा है, तो ये क्रेडिट था, तो यहाँ पे हम लोग डेबिट लिख देंगे, ये अमाउंट कैश पेड है ना। और नीचे जाके दूसरा इफेक्ट पता है ना, कैश बैंक में आता है, तो यहाँ पे बिल्स पेबल का पे कर देंगे सिक्सटी थाउजेंड अलग से, क्योंकि अपने पास कैश बैंक नहीं है, बराबर है, तो उसको अलग से लिखेंगे, दो दो इफेक्ट पास कर देने का। फिर दूसरा इफेक्ट कौन सा है, ये एक हो गया। फिर क्रेडिटर डेबिट हो रहा है, तो कैपिटल रिडक्शन का सेकंड इफेक्ट तो यहाँ पे हम लोग ने पास कर लिया, तो वो नहीं, याद रखना कैपिटल रिडक्शन का अब इफेक्ट नहीं जाएगा, क्योंकि हम लोग ने इसको पहले से ऑलरेडी इफेक्ट पास कर दिया है। तो जहाँ पे कैपिटल रिडक्शन है उसको छोड़ दो, बाकी सबका पोस्टिंग करो। तो क्रेडिटर है, डेबिट हो रहा है, कितना, बीस हज़ार, इसको भी टिक मार्क कर लेंगे। तो क्रेडिटर में जाने का, ठीक है, और क्रेडिटर में जाके बीस हज़ार डेबिट कर देने का, ठीक है। सिर्फ लिख दो, फिलहाल के लिए लिख दो, फिर उसके बाद आप देखेंगे देखो बहुत सिंपल हो जाएगा। फिर देखो कैपिटल रिडक्शन है, तो ये वाला पोस्टिंग नहीं जाएगा, लेकिन ये वाले तो जाएंगे ना, तो ये क्रेडिट है, टू मतलब क्रेडिट होता है, तो गुडविल में भी क्रेडिट, पेटेंट में भी, ये सब में, तो ये चारों आइटम एक साथ लिखे हैं, तो यहाँ पे देखेंगे तो क्रेडिट हो रहा है, बराबर है। तो क्रेडिट में जाने का, देखो ये रहा पेटेंट, ये रहा, ठीक है। फिर और क्या था, प्रॉफिट एंड लॉस था और प्रिलिमिनरी था, तो ये क्या है आपका क्रेडिट हो रहा है, तो देखो क्रेडिट हो रहा है, लिख दिया है ना। ये माइनस का साइन से घबराने का नहीं, वो क्रेडिट है तो माइनस हो रहा है, चाहिए तो मैं यहाँ से इसको रब कर दूंगा, ठीक है। तो ये लिख दिया, तो ये वाली भी पोस्टिंग हो गई, ओके। तो ये हम लोग ने लिख लिया यहाँ पे, तो ये थर्ड एडजस्टमेंट भी हो गया। फिर नेक्स्ट क्या दिया है, कैपिटल रिडक्शन का इफेक्ट नहीं जाएगा क्योंकि कैपिटल रिडक्शन बना दिया है। फर्नीचर है, स्टॉक है, लैंड एंड बिल्डिंग है और डेटर है, तो ये क्या क्रेडिट हो रहा है, देखो टू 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 टू, बराबर है, क्रेडिट है तो याद रखना फर्नीचर पाँच हज़ार, स्टॉक बीस हज़ार। तो थोड़ा फटाफट करेंगे हम लोग। तो फर्नीचर में जाने का, फर्नीचर आपने लिखा होगा, ये देखो तो क्रेडिट हो रहा है तो अमाउंट लिख दिया। फिर डेटर में जाने का स्टॉक भी हो रहा था, ये लिख दिया क्रेडिट। फिर देखो डेटर में था, ये लिख दिया क्रेडिट। फिर लैंड एंड बिल्डिंग में भी था, ये लिख दिया देखो क्रेडिट। आ रही बात समझ में? तो ये चारों पॉइंट हम लोग ने कर लिए थे। एक ये किया था, फर्नीचर का भी कर लिया, स्टॉक का भी कर लिया, लैंड एंड बिल्डिंग का भी कर लिया, सन्ड्री डेटर का भी कर लिया। आ रही बात समझ में? यस और नो? अब आते हैं नया, नई adjustment, cash bank account debit to twelve percent loan. अब ये कैश बैंक क्या है, डेबिट हो रहा है, पैसा आ रहा है, है ना, तो डेबिट है। तो हम लोग ने कैश बैंक के एकदम नीचे पास किया था क्योंकि अपने पास कैश बैंक नहीं था, तो नीचे जाने का, यहाँ पे लिख देने का कैश, और अमाउंट कितना आ जाएगा, डेढ़ लाख डेबिट में, है ना। और ये बिल्स पेबल हुआ था, ये हम लोग पे किए थे यहाँ पे, तो ये क्रेडिट था तो पे कर दिया, यहाँ पे लिख दिया। फिर एक और चीज़ इसमें आई ना, नहीं, ये ट्वेल्व परसेंट क्या आया, लोन आया, है ना, तो लोन आया, ये क्रेडिट है, तो ये डिबेंचर के साथ मर्ज होते हैं, तो लेकिन हम लोग इसको सेपरेट लिख लेंगे। तो यहाँ पे आप लिख लो twelve percent loan taken credit, ठीक है। और ये चीज़ याद रखना ये किस किससे रिलेटेड होता है, लोन, डिबेंचर या लॉन्ग टर्म बोरोइंग से। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे जो हम लोग ने लिखा है ना डिबेंचर, यहाँ पे जाके हम लोग लिख लेंगे ट्वेल्व परसेंट डिबेंचर। आ रही है बात समझ में? तो क्योंकि ये इसके साथ ही मर्ज होता है, ओके। तो ये इसके बाद कौन सी है नेक्स्ट एंट्री, नाइन्थ वाली बैंक ओवरड्राफ्ट है, तो बैंक ओवरड्राफ्ट डेबिट हो रहा है और कैश बैंक देखो क्रेडिट हो रहा है। तो यहाँ पे जाके हम लोग बैंक ओवरड्राफ्ट में जाएंगे, दो इफेक्ट पास करने का, क्योंकि कैश बैंक भी है हम लोग के पास, तो कैश बैंक डेबिट हुआ और कैश बैंक क्रेडिट हुआ, तो देखो बैंक ओवरड्राफ्ट इधर है। आ रही बात समझ में? यस और नो, है ना। कैश बैंक क्रेडिट हुआ ना, तो क्रेडिट हुआ तो यहाँ पे लिख दिया। मतलब आपको क्या देखना है, ये मेन आइटम क्या है, डेबिट है ना, और वो सामने वाला वही आइटम डेबिट हो रहा है कि क्रेडिट हो रहा है वो लिख दो, ठीक है। तो इस तरीके से करेंगे। अब ये हो गया। अब इसके बाद कौन सा एंट्री था, कैपिटल रिडक्शन का तो नहीं आएगा, कैश बैंक रिकंस्ट्रक्शन एक्सपेंस पे करे, तो कैश बैंक क्या हो रहा है, क्रेडिट हो रहा है, तो कैश बैंक के क्रेडिट में जाने का, रिकंस्ट्रक्शन एक्सपेंसेस क्रेडिट हो गया, बराबर है। इस तरीके से अगर आपने किया तो कभी भी बैलेंस शीट आ, मतलब टैली हो जाएगी, आपको कभी भी डिफिकल्टी नहीं आएगी। फिर नेक्स्ट क्या दिया है, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल। अब मेन आता है, देखो ये डेबिट में भी है चार लाख, क्रेडिट में भी है, तो डेबिट का चार लाख लिखो, क्रेडिट का दो लाख लिखो। तो देखो प्रेफरेंस शेयर्स में गए गए प्रेफरेंस शेयर्स में, डेबिट का चार लाख, क्रेडिट का दो लाख। अब बोलेंगे सर इधर कुछ नहीं लिखने का, ये वर्किंग है, लिखा भी तो भी चल जाएगा, नहीं लिखा तो भी चल जाएगा, ठीक है, शॉर्टकट मारने का। फिर आपको क्या दिया है नेक्स्ट, ये भी हो गया। फिर इक्विटी शेयर देखो डेबिट हो रहा है दस लाख, क्रेडिट हो रहा है दो लाख, तो डेबिट का दस, क्रेडिट का दो, तो यही जाके यहाँ पे लिख देने का।
डेबिट का दस, क्रेडिट का दो, ठीक है। फिर आपकी नेक्स्ट एंट्री क्या है, इक्विटी शेयर्स भी हो गया। फिर आते हैं कैपिटल रिडक्शन। कैपिटल रिडक्शन का नहीं जाएगा क्योंकि हम लोग ने उसकी पोस्टिंग कर ली है, तो कैपिटल रिडक्शन डेबिट और कैश बैंक क्रेडिट हो रहा है, तो कैश बैंक नीचे बनाया था तो क्रेडिट में जाने का, प्रेफरेंस डिविडेंड फोर्टी थाउजेंड। आ रही है बात समझ में? ओके, इधर पे हम लोग लिखेंगे क्रेडिट, हो गया। नेक्स्ट क्या पास करेंगे, नेक्स्ट एडजस्टमेंट क्या है, एक लास्ट एडजस्टमेंट बचा है, दो एडजस्टमेंट है। ट्वेल्व परसेंट डिबेंचर, डिबेंचर है तो डिबेंचर डेबिट हो रहा है, तो डिबेंचर डेबिट में जाओ, तो यहाँ पे हम लोग ने क्रेडिट में लिखा था तो यहाँ पे हम लोग डेबिट में लिख देंगे ट्वेल्व परसेंट डिबेंचर डेबिट। फिर देखो और क्या हो रहा है उसके साथ, तो प्लांट एंड मशीनरी है, ये क्रेडिट हो रहा है, तो प्लांट एंड मशीनरी में जाके क्रेडिट लिख दो। तो प्लांट एंड मशीनरी में गए, ये डेबिट में था, यहाँ पे हम लोग क्रेडिट लिख देंगे गिवन टू डिबेंचर्स। फिर और क्या है उस एंट्री के अंदर, थर्टीन परसेंट डिबेंचर आ रहा है, तो ये डिबेंचर की पार्ट है, है ना, तो क्रेडिट हो रहा है, तो डिबेंचर के अंदर जाके क्रेडिट में लिख देंगे, तो यहाँ पे लिख देंगे थर्टीन परसेंट डिबेंचर क्रेडिट, ठीक है। तो ये वाली भी एंट्री होगी। कैपिटल रिडक्शन का नहीं करने का क्योंकि उसका अकाउंट ऑलरेडी बना दिया है। फिर ये आपने क्लोज किया था तो गुडविल बना था, तो गुडविल पता है ना ट्वेंटी थाउजेंड, कैपिटल रिडक्शन का तो पोस्टिंग जाएगा नहीं, तो गुडविल है डेबिट है, तो गुडविल का भी हम लोग ने बनाया था इधर, ये गुडविल है, कहाँ गया, ये रहा। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, डेबिट हो रहा है, चेक करो देखो हो रहा है कि नहीं डेबिट, तो डेबिट में जाने का, यहाँ लिख देने का गुडविल डेबिट कितना, ट्वेंटी थाउजेंड, ओके, ये डेबिट है। आई बात समझ में हो गई पूरी। तो हम लोग बैलेंस शीट कैसे बनाएंगे, ओल्ड बैलेंस शीट का अमाउंट लेने का और जनरल एंट्री का अमाउंट लेने का। तो ओल्ड बैलेंस शीट के अमाउंट ले लिए थे, सब पहले लिख लिए थे, फिर जनरल एंट्री में जो जो अमाउंट थे डेबिट के थे क्रेडिट के थे, आगे आगे लिख लिख के उसको टोटल कर लेने का। आ रही बात समझ में। अब इसको टोटल करना है, देखो टोटल बहुत सिंपल है, इक्विटी शेयर कैपिटल है, ठीक है, और इनकी हेडिंग डाल देने का, हाँ ठीक है, देखो equity share capital twelve percent debenture, तो इनका पॉइंट नंबर डाल देने का, तो ये पॉइंट नंबर आपको समझ में आएगा, मतलब वन टू थ्री, क्योंकि ये नोट नंबर रहता है ना, ये नोट नंबर हम लोग को लिखना पड़ता है, ठीक है, तो वो वर्किंग नोट जैसा है। अब देखो कैसा, अब आपको पता है इक्विटी शेयर कैपिटल क्रेडिट है, अब ये सिर्फ एकदम सिंपल है, क्रेडिट है डेबिट है क्रेडिट है, तो चेक करो ना, ये क्रेडिट डेबिट तो कैंसिल हो गया ना, जब दो अपोजिट रहेंगे तो कैंसिल हो जाएगा और जो बच जाएगा वो उसके टोटल में आ जाएगा। तो क्रेडिट का कितना बचा, दो लाख। सेम वे में देखो ये क्रेडिट डेबिट माइनस हो गया और ये क्रेडिट दो लाख बच गया, तो ये दो लाख हो गया, है ना। तो टोटल कितना हो गया शेयर कैपिटल, दो और दो चार लाख। तो आपका जो शेयर कैपिटल होगा टोटल वो कितना हो जाएगा, चार लाख। इसको मैं हाईलाइट कर लेता हूँ टोटल ऐसा करने का। अब देखो ये ट्वेल्व परसेंट डिबेंचर है, साढ़े सात लाख क्रेडिट का था, साढ़े सात लाख डेबिट का, तो ये कैंसिल हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। क्रेडिट का कितना बचेगा, एक लाख बच गया। और एक नया लोन आ गया डेढ़ लाख का, तो ये एक डेढ़ लाख बच जाएगा आपका। तो टोटल कितने हो जाएंगे, ढाई लाख हो जाएंगे, बराबर है। ढाई लाख मैं इधर लिख लूँगा, तो ये ढाई लाख है, इसको हाईलाइट कर देंगे ढाई लाख, ठीक है, इस तरीके से। अब देखो बैंक ओवरड्राफ्ट पचास है, पचास है, डेबिट है क्रेडिट, तो ये कितना हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। आ रही बात समझ में? और हाईलाइट कर देना, सर्कल कर देने का, क्योंकि हम लोग को इसको टोटल करना है। फिर देखो एक लाख चालीस हज़ार क्रेडिट का है, डेबिट का कितना है, बीस हज़ार, तो एक लाख चालीस में से बीस गया तो कितना बचा, एक लाख बीस हज़ार। अब बोलेंगे सर समझ में नहीं आ रहा है कि डेबिट क्रेडिट माइनस कब करने का, तो याद रखने का जब ये दोनों अपोजिट रहते हैं, डेबिट रहता है क्रेडिट रहता है, तो माइनस ही होगा, कुछ भी हो, लेकिन दोनों सेम रहेंगे ना तो ऐड हो जाएंगे, क्रेडिट क्रेडिट ऐड हो जाएगा, डेबिट डेबिट ऐड हो जाएगा। लेकिन अब बोलेंगे सर माइनस किस में से करना है, तो देखो कौन सा बड़ा है वो देखो, तो क्रेडिट का वन लाख फोर्टी है, डेबिट का ट्वेंटी है, तो माइनस करो तो डेबिट का ही क्रेडिट का ही वन ट्वेंटी बचेगा ना। फिर बिल्स पेबल देखो, क्रेडिट डेबिट जीरो हो जाएगा। फिर इसी तरीके से लैंड एंड बिल्डिंग साढ़े छः लाख पाँच है, डेबिट क्रेडिट माइनस होके छः लाख बच जाएगा, है ना। डेबिट का देखो हो गया ना साढ़े छः लाख, क्रेडिट का पचास, तो ये साठ हज़ार। आ रही बात समझ में? फिर देखो प्लांट एंड मशीनरी छः लाख डेबिट का था, छः लाख क्रेडिट का था, तो ज़ीरो हो जाएगा ये भी। फिर देखो फर्नीचर है पैंतीस हज़ार डेबिट का था, क्रेडिट में पाँच हज़ार था, तो माइनस करेंगे आपका तो आंसर आ जाएगा तीस हज़ार। आ रही बात समझ में? ठीक है, तो इस तरीके से आपको पूरा टोटल कर लेना है। एक गुडविल था, गुडविल ये डेबिट का ये क्रेडिट का, इसलिए मैंने इधर माइनस का साइन डाला है कि समझ में आ जाए, क्योंकि दोनों अपोजिट है तो ये माइनस ही हो जाएंगे, तो ये ज़ीरो हो गया, और प्लस का दो, डेबिट का बीस हज़ार, तो डेबिट का बीस हज़ार बचा रहेगा, ट्वेंटी थाउजेंड। ठीक है, ये आपका हो गया। फिर इस तरीके से सब करना है, ये ज़ीरो ही रहेगा तो ये ज़ीरो आ जाएगा, फिर इसका साठ हज़ार बचेगा, है ना, फिर इसका सत्तर हज़ार बचेगा। करके देखो ना, ये डेबिट है क्रेडिट है, माइनस होता जाएगा। ये पचास हज़ार डेबिट का है तो ये डेबिट का ही रहने वाला है, इसमें कोई एडजस्टमेंट ही नहीं आया। फिर ये प्रॉफिट लॉस ये ज़ीरो हो जाएगा। फिर ये देखो दोनों इक्वल है तो ये भी ज़ीरो हो जाएगा। फिर ये देखो कैश है, डेढ़ लाख था डेबिट में, बाकी सब क्रेडिट हुआ, प्लस माइनस करोगे आप ठीक है, तो प्लस माइनस करोगे तो दिस माइनस, क्योंकि क्रेडिट के छोटे हैं ना, तो ये करो माइनस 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 माइनस, कितना माइनस में ट्वेंटी थाउजेंड। याद रखना जब कैश बैंक माइनस में आता है तो उसको हम लोग बैंक ओवरड्राफ्ट बोलते हैं। क्यों? क्योंकि कैश बैंक आप कहाँ से यूज़ कर रहे हो, बैंक से यूज़ कर रहे हो, तो बैंक में से अगर ज़्यादा विड्रॉ कर लेते हैं ना तो माइनस में आता है। जब कैश बैंक माइनस में होगा तो उसको बैंक ओवरड्राफ्ट बोलते हैं। अब इसी चीज़ को नोट वाइज इसमें डालना है, ये बैलेंस शीट में डालना है। ठीक है, तो देखो पहला क्या था, शेयर कैपिटल कितना, चार लाख। ठीक है, तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा शेयर कैपिटल चार लाख, आ गया। नोट नंबर भी लिख लेने का वन। फिर दूसरा आइटम क्या था, ढाई लाख, इसलिए मैं बोला सर्कल करने का, क्योंकि बार बार अमाउंट देखेंगे कंफ्यूज हो जाएंगे। तो ढाई लाख है तो डिबेंचर ढाई लाख का आएगा, तो उसी के नीचे वो लॉन्ग टर्म बोरोइंग होता है ढाई लाख। आई बात समझ में। फिर नीचे आते तीसरा अमाउंट क्रेडिटर एक लाख बीस, तो क्रेडिटर आता है बिल्स पेएबल, ट्रेड पेएबल, तो ये देखो ये हो गया एक लाख बीस। फिर नेक्स्ट क्या आता है, छः लाख दिया लैंड एंड बिल्डिंग, तो लैंड एंड बिल्डिंग है छः लाख, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि land and building, plant and machinery और फर्नीचर, ये तीनों का टोटल लेंगे, इसलिए देखो सिक्स सिक्स दिया है। तो छः लाख, ये ज़ीरो है, ये तीन, तीस, तो कितना आएगा छः लाख तीस हज़ार। तो देखो छः लाख तीस हज़ार, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्या आता है, बीस हज़ार गुडविल है, तो गुडविल पता है इंटेंजिबल में आता है, तो यहाँ पे लिख देंगे इंटेंजिबल नोट्स के साथ पंद्रह हज़ार। फिर देखो गुडविल आ गया। फिर पेटेंट ज़ीरो था, स्टॉक कितना साठ हज़ार है और डेटर सत्तर, तो पहले स्टॉक लिख देंगे, स्टॉक का दूसरा नाम इन्वेंट्रीज होता है, तो ये साठ हज़ार आ गया। फिर आता है आपका डेटर, तो डेटर में बिल्स रिसीवेबल के साथ आता है, तो सा सत्तर और एटीन, अ, पंद्रह हज़ार कितना आता है एटी फाइव, तो एटी फाइव लिखेंगे यहाँ पे। फिर आ जाओ आगे, ये ज़ीरो है, ये हो गया, ये भी ज़ीरो है, सब यूज़ कर लिया। कैश बैंक माइनस में बैंक ओवरड्राफ्ट, बैंक ओवरड्राफ्ट को लाइबिलिटी में लिखना पड़ेगा क्योंकि माइनस में रहता है, बैंक ओवरड्राफ्ट आता है शॉर्ट टर्म बोरोइंग, तो शॉर्ट टर्म बोरोइंग हम लोग यहाँ पे लिख देंगे बारह नंबर, क्योंकि पता नहीं था ना, तो ये। अब इसको टोटल कर लो, देखो ये चारों का टोटल कितना होता है, सात लाख नब्बे होता है, है ना, और इन सब का टोटल देख लो सात लाख नब्बे, तो टैली हो गया कि नहीं हो गया। तो ये देखो आपकी बैलेंस शीट टैली सात लाख नब्बे और यहाँ पे सात लाख नब्बे।
हो गया कि नहीं हो गया? तो इस तरीके से करना है। थोड़ा लेंदी हो गया आपका ये क्वेश्चन, राइट, लेकिन पूरा इसमें आपको लॉजिकली बताया। एक दो बार इसको आप रिपीट करेंगे, देखेंगे, समझेंगे तो आपको पूरा क्वेश्चन सॉल्व करने में आसानी होगी। याद रखना एग्जाम में सिर्फ आपको हाफ एन आवर मिलेगा, तो ट्राई करना इस तरीके से करने का, ठीक है। तो ये सेकेंड टाइप में मैंने आपको बताया। तो अगर कुछ डाउट आता है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। And please like and subscribe for more videos. Thank you.